हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Oman vs UAE के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे वनडे का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार टीम प्लस आपको यहाँ पे एक weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया है। और एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना है, जब आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करते हो तो आप किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही चैनल के साथ जुड़ने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप वीडियो के नीचे कमेंट में जो लिंक दिया है उसी का यूज़ करना। जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल को ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं मेन पॉइंट पे वीडियो के। देखो, बात की जाए कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी टीम वीक रहेगी, आपको इन्वेस्टमेंट कैसे करनी चाहिए। देखो, अगर देखा जाए पॉइंट्स रैंकिंग के हिसाब से, ये देखो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले बात देखिए पचास पचास ओवर का मैच है और ये वर्ल्ड कप 2023 में जो इसे मान के सकते हो कि इसके जो लीग मैचेस है वो है, लीग नहीं बोलूँगा यहाँ पे क्वालिफायर मैचेस है। आ, बाकी अगर बात की जाए तो टीम कौन सी स्ट्रांग रहेगी, आप किसी भी टीम को हाई रेट नहीं कर सकते, दोनों ही टीम इक्वली स्ट्रांग है, कोई भी टीम जीत सकते हैं। आप किसी टीम को ये नहीं बोल सकते इस मैच में कि ओमान की टीम स्ट्रांग है या फिर यूएई की। हाँ, बट पॉइंट्स अगर पॉइंट्स नहीं बोलूँगा, पर आप देख, अगर देखोगे तो यू इंटरनेशनल की जो इनकी वनडे में रैंकिंग है टीम की, उसमें यहाँ पे अगर बात की जाए तो यूएई की टीम सेवनटीन नंबर पे और ओमान की टीम पंद्रहवें नंबर पे, तो कहीं ना कहीं ओमान की टीम आ गया। और ध्यान रखना, ओमान की टीम रिसेंट में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप रहा था उसमें क्वालिफाई भी की थी लास्ट ईयर, तो कहीं ना कहीं ओमान की टीम को आप हल्का सा फेवर करना चाहते हो कर सकते हो, क्योंकि उनके पास ठीक ठाक ऑलराउंडर्स अवेलेबल है और एक दो चीज़ें उनकी चीज़ें जो उनके फेवर में करती है। बाकी इन्वेस्टमेंट के बारे में बात किया तो मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में आप इन्वेस्टमेंट को मीडियम ही रखना, ठीक है, ज़्यादा घुमाते नहीं, सीधा मुद्दे पे आते हैं। देखो, यूएई की टीम से पहले बात की जाए तो वेन्यू के बारे में जो है Al Amerat cricket ground, ministry turf one Al Amerat, ध्यान रखना ये ग्राउंड रहने वाला पिच रिपोर्ट है। अब पिच रिपोर्ट में क्या है कि यहाँ पे वेन्यू है ये, बाकी पिच के एक्सपेक्टेशंस क्या रहने वाले हैं, 230 के आप आसपास को स्कोर एक्सपेक्ट कर सकते हो या उससे ऊपर स्कोर बनने वाला है, क्योंकि 50 ओवर का मैच है, इतना आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। 270, 280 या फिर एक सौ ढाई सौ के अराउंड आप स्कोर को एक्सपेक्ट कर सकते हो इस मैच में।
और अभी पिच है जो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत स्पिनर्स को हेल्प करते हैं, इसलिए अपनी टीम में स्पिनर्स को अपनी टीम में पिक कर सकते हो। कहीं ना कहीं पिच जो है वो स्पिनर्स के लिए थोड़ी फेवरेबल रह सकती है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि बैटिंग करना बेकार है, तो बैटिंग के लिए भी कहीं ना कहीं ये पिच अच्छी है, बट स्पिनर्स को थोड़ा सपोर्ट करती है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है वेदर क्लियर है, रेन का कोई भी चांस नहीं है। ध्यान रखना वेदर क्लियर है, रेन का कोई भी चांस है, इसलिए आप बिंदास रहो, कोई टेंशन की बात नहीं है। और यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी ओवर का मैच रहने वाला है, आराम से कंप्लीट हो जाएगा टाइम पे। बात की जाए तो यूएई की जो international T twenty one day one day international में रैंकिंग है वो सेवनटीन नंबर पे है। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रह सकती है वो ये है। अब देखो कई एक दो बड़े नाम के स्टार्ट्स, अभी इनका स्क्वाड चेक किया तो कहीं ना कहीं एक दो बड़े नाम से अवेलेबल नहीं, तो उनके बारे में बता दूंगा आपको, ठीक है। बाकी अगर देखा जाए तो यहाँ पे इनकी टीम में जो प्लेइंग इलेवन रहने वाली है वो है चिराग सूरी, आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकता है, जो कि एक एक्सपीरियंस प्लेयर है, काफ़ी लंबे टाइम से इनके लिए ओपनिंग करते हुए नजर आ रहा है, काफ़ी अच्छा बैट्समैन है राइट हैंड चिराग सूरी। तो उस बेसिस पे देखा जाए तो चिराग सूरी को लेना इंपॉर्टेंट बनता है, क्योंकि बड़ी इनिंग्स किसी मैच में खेल सकता है और अच्छा खासा बैट्समैन एक बार सेट हो गया तो बड़ी इनिंग खेल सकता है। और अभी रिसेंट में शारजा टी ट्वेंटी जो टूर्नामेंट आता है, अगर आपको पता आपने खेला हो तो इसमें एक आई थिंक एक ही मैच खेला था यहाँ पे चिराग सूरी, इसने हाफ सेंचुरी स्कोर की थी। तो चिराग सूरी मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसको मैं टीम में लेने वाला हूँ। बाकी राइट हैंड बैट्समैन और दूसरी बात किया था वसीम मोहम्मद, आपने इसको अभी रिसेंट में शारजा टी ट्वेंटी में खेलते हुए देखा होगा, जो अभी दो दिन पहले ही ख़त्म हुआ है। उसमें अगर बा-, बात की जाए तो वसीम मोहम्मद ओपनिंग करते हुए नजर आएगा यहाँ पे इनके लिए। और सबसे बड़ी बात है इसको लेने की चीज़ ये है कि इसको अभी रिसेंट में ना लास्ट ईयर आयरलैंड के साथ आयरलैंड के साथ यूएई की सीरीज हुई थी, इसमें आयरलैंड ने यूएई को एक मैच में हराया था। और दूसरी बड़ी बात है कि इसने एक मैच में सेंचुरी भी स्कोर की थी आयरलैंड के अगेंस्ट टी ट्वेंटी में। तो कहीं ना कहीं एक अच्छा बैट्समैन, आयरलैंड जैसी जो टीम है उनके पास काफ़ी अच्छे बॉलर्स हैं, तो कहीं ना कहीं उसके अगेंस्ट स्कोर सेंचुरी करना कोई ईजी बात नहीं है। और साथ ही साथ अगर बात की जाए तो काफ़ी बढ़िया बैट्समैन की टीम का बेस्ट बैट्समैन बोल सकते हो। और वसीम मोहम्मद के बारे में तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाला है, इवन इसे वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। और दूसरी बात है कि कभी कभार ये मीडियम फास्ट बॉलिंग भी करता है, इसलिए थोड़ा बॉलिंग पे उतना कंफर्म नहीं है कि बॉलिंग हर मैच में करेगा या नहीं करेगा, बट मीडियम फास्ट बॉलिंग करता है, एक दो ओवर डाल सकता है कभी भी सरप्राइजिंगली। बाकी यहाँ पे बात की जाए तो यहाँ पे विद्या राविंद के बारे में बात की जाए, उनको फर्स्ट डाउन आ सकता है, प्लस विकेट कीपर है। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अंडर नाइनटीन का प्लेयर है और इसने परफॉर्मेंस रिसेंट में बहुत बढ़िया दिया है, तो काफ़ी यंग एज में इसको इंटरनेशनल टीम में मौका मिल चुका है और विकेट कीपर है टीम के लिए, फर्स्ट डाउन बैटिंग एक्सपेक्टेड है। और इसने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस डोमेस्टिक सर्किट में करी है। और अभी शारजा टी ट्वेंटी जो गया उसमें उतनी बढ़िया तो नहीं बोलूँगा, बट स्टिल बोलूँगा कि एक एवरेज परफॉर्मेंस रही है इसकी, हाफ सेंचुरी स्कोर किया, तो कहीं ना कहीं आप आदित्य राविंद को एज अ प्लेयर टीम में ले सकते हो, विकेट कीपिंग सेक्शन में सेफ रहेगा। प्लस दूसरा बात की जाए तो यहाँ पे रहने वाला है यहाँ पे मोहम्मद उस्मान, जो अभी शारजा टी ट्वेंटी गया, उसमें ज़्यादा मैचेस नहीं खेला, सिर्फ दो से तीन आई थिंक मैच खेला था, जिसमें पहले मैच में अच्छी बैटिंग की थी, दूसरे मैच में थोड़ा जल्दी आउट हो गया था। बाकी अगर बात की जाए तो ऑल ओवर देखा है लोग इसको इग्नोर करते हैं कि लोगों को उसके बारे में पता नहीं है, बट यूएई की टीम का मिडिल ऑर्डर का संकट मोचन बैट्समैन है। संकट मोचन मतलब हो गया जब जब टीम को जरूरत पड़ती है विकेट जल्दी गिरते हैं, ये संभालता और काफ़ी अच्छा प्लेयर है यहाँ पे। यहाँ पे Mohammad Usman left hand batsman है, विकेट जल्दी नहीं देता और कई केसेस में जब भी विकेट जल्दी गिरते हैं यहाँ पे यूएई को इसकी इसने टीम को संभाला उसको एक अच्छे स्कोर तक ले गया। तो ध्यान रख के चलना मोहम्मद उस्मान को, इसलिए मैं टीम में लेके जाने वाला हूँ। एक्सपेक्टेड है कि फर्स्ट और सेकंड या थर्ड राउंड बैटिंग करते हुए नजर आएगा। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे बसील हमीद के बारे में बात किया तो बढ़िया प्लेयर तो ये भी, बट अभी रिसेंट में उतनी अच्छी फॉर्म में रहा नहीं। अभी रिसेंट में जो शारजा टी ट्वेंटी गया उसमें उतनी अच्छी फॉर्म में नज़र नहीं आया और एक दो मैच में जल्दी आउट भी हो गया था और पूरा टूर्नामेंट फ्लॉप रहा एक तरीके से बोल सकते हो। और बॉलिंग भी पार्ट टाइम वैसे करते हैं कभी कभार off spin bowling, but Sharjah T twenty में भी बॉलिंग इसने नहीं की, तो इसलिए एक्सपेक्टेशन मुझे इतनी ज़्यादा नहीं है बसील अहमद से, ना बैटिंग से ना बॉलिंग से। बाकी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। बाकी है रोहन मुस्तफ़ा, इनकी टीम का बेस्ट ऑलराउंडर बोल सकते हो। ऑफ स्पिन बॉलिंग करता है और कभी कभार मीडियम फास्ट बॉलिंग भी करता है। दो तरीके से बॉलिंग कर लेता है, कभी कभी स्पिन बॉल डालता है ऑफ स्पिन और कभी कभी मीडियम फास्ट बॉलिंग करते हैं यहाँ पे रोहन मुस्तफ़ा। और दूसरी बात किया तो उनकी टीम का बेस्ट ऑलराउंडर बोल सकते हो, लेफ्ट हैंड बैट्समैन। और सबसे बड़ी बात यह कि अगर आपने यूएई के डोमेस्टिक मैचेस खेले हो या फिर यूएई की कोई लीग्स खेली हो तो आपको रोहन मुस्तफ़ा के बारे में पता होगा कि कितना बढ़िया ऑलराउंडर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। और यहाँ पे अपनी टीम में आप ले सकते हो, यहाँ पे रोहन मुस्तफ़ा को इवन वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। इनकी टीम का बेस्ट बैट्समैन ऑलराउंडर ऑलराउंडर बोल सकते हो। बाकी अगर बात करें कासिफ दाऊद इंपॉर्टेंट बन सकता है, फास्ट बॉलर है और ऑलराउंडर सेक्शन में दिया हुआ है और बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। बट डेथ ओवर से बॉलिंग करने वाला है, डेथ ओवर से स्पेशल यहाँ पे चालीस से पचास ओवर के बीच में जहाँ विकेट मिलने के चांस आ रहे हाई रहेंगे, तो काशिफ दाऊद को यहाँ पे उसका फ़ायदा उठाना चाहिए, इसलिए डेफिनेटली अपनी टीम में आप पिक कर सकते हो काशिफ दाऊद को, और बैटिंग भी कर लेता है। बाकी है ए रज़ा अहमद रज़ा जो इनकी टीम का कैप्टन है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, left arm orthodox spin bowler है और इसने अभी नहीं पास्ट में कई बार यूएई के लिए काफ़ी अच्छी बैटिंग करी है, प्लस बॉलिंग से कंट्रीब्यूट किया, तो कहीं ना कहीं एक ऑलराउंडर का परफॉर्मेंस कर लेता है यहाँ पे कभी कभार अहमद रज़ा। और left arm orthodox spin bowler रहेगा, टीम में मैं लेके जाने वाला हूँ, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है किसी मैच में। बाकी यहाँ पे है जहूर खान जो कि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है। इसकी सबसे बढ़िया क्वालिटी ये है कि बैक टू द हैंड और यहाँ पे स्लोअर वन बहुत अच्छी डालता है डेथ ओवर्स में, जिसके कारण इसको विकेट कई बार ज़्यादा मिल जाती है। ठीक है, ध्यान रख के चलना, जहूर खान को इंपॉर्टेंस दे के चलना, किसी भी टीम में इग्नोर मतलब स्पेशल ग्रैंड लीग में मत करना। स्मॉल लीग में अगर शायद ट्राई नहीं कर रहे बट ग्रैंड लीग में तो बिल्कुल मिस मत करना, मैं लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि ऐसा बॉलर है यहाँ पे जो कि आपके लिए गेम चेंजर बन सकता है और इम्पोर्टेंट रहेगा आपके लिए यहाँ पे जहूर खान।
डेथ ओवर से बॉलिंग कर देगा, मीडियम फास्ट बॉलर है। बाकी कार्तिक मयप्पन और यहाँ पे जहूर खान में से मैं कार्तिक मयप्पन को इसलिए पिक करके जाऊँगा कि रीज़न ये है कि जो कार्तिक मयप्पन है उसका जो रिकॉर्ड है वो बहुत बेटर रहा है विकेट टेकर बॉलर के पॉइंट ऑफ व्यू से। और सबसे बड़ी बात अभी रिसेंट में लास्ट ईयर अगर बात किया तो रिसेंट में भी जो शारजा टी ट्वेंटी गया है उसमें आई थिंक काफ़ी बारह से पंद्रह विकेट निकाले हैं कुछ मैचेस खेल के। और दूसरी सबसे बड़ी बात है बारह से पंद्रह विकेट लेने के साथ साथ यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पे अंडर नाइनटीन का प्लेयर है और लास्ट ईयर इसने आयरलैंड के अगेंस्ट चार विकेट भी लिए थे टी ट्वेंटी में। तो कहीं ना कहीं कम एज में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस कर रहा है, इसलिए टीम मौका भी दे रही है और खेल भी रहा है हर मैच। तो इसलिए मैं स्मॉल लीग में ज़रूर लेके जाना चाहूँगा यहाँ पे कार्तिक मयप्पन को, लेग स्पिन बॉलर है। बाकी यहाँ पे आकिफ रज़ा यहाँ पे फास्ट बॉलर है, एक मैच खेला रिसेंट में लास्ट ईयर जिसमें चार ओवर में तीन विकेट लेके गया था ये। तो इसको बहुत लोग इग्नोर कर सकते हैं। तो अगर आप चाहो ग्रैंड लीग की अगर बहुत सारी टीम बनाते हो तो उसमें से किसी एक टीम में आप रिस्क लेकर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो बॉलिंग सेक्शन में आकिफ रज़ा को। बाकी यहाँ पे है डेथ ओवर्स जो चालीस से पचास ओवर के बीच का जो स्लॉट होता है विकेट मिलने के चांस वहाँ हाई रहते हैं। वहाँ पे आपको जहूर खान, ए रज़ा और यहाँ पे के दाऊद बॉलिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। इसलिए इनमें थोड़ा फोकस बनाए रखना डेथ ओवर्स में। बाकी बात की जाए तो यहाँ पे है बॉलिंग और बाकी जो प्लेयर बेंच पे बैठे उसमें है सीपी रिजवान, जिसका परफॉर्मेंस इतना अच्छा रहा नहीं स्टार्टिंग के दो तीन मैच छोड़ के शारजा टी ट्वेंटी में, इसलिए मुझे लगता है शायद टीम बाहर बिठा सकती है। राइट हैंड बैट्समैन है, बट लास्ट ईयर ही यहाँ पे आई थिंक सेंचुरी स्कोर की यहाँ पे वनडे इंटरनेशनल में आयरलैंड के अगेंस्ट, तो काफ़ी अच्छा बैट्समैन है। बट देखते टीम मौका देती है नहीं देती, अगर देती है तो ग्रैंड लीग की पिक जरूर ट्राई करने वाला प्लेयर बनता है। बाकी जेड फरीद के बारे में बात की जाए तो एक स्पिन बॉलर है। बाकी यहाँ पे है जुनैद सिद्दीकी, एक फास्ट बॉलर है, सेम कैटेगरी का बॉलर है जैसे कि जहूर खान है, बट जहूर खान के पास वैरायटी और यहाँ पे जुनैद सिद्दीकी के पास पेस है। तो प्लेइंग इलेवन में अगर कहीं ना कहीं चांस बना लेते हैं यहाँ पे जुनैद सिद्दीकी तो GL में ट्राई कर सकते हो। अब बात की जाए तो यहाँ पे प्लेयर्स हैं जिनका स्टैट्स में नाम नहीं है और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे को नहीं लगता इनका स्क्वाड स्क्वाड में नाम नहीं है, तो इसलिए मुझे लगता है शायद ये बाहर ही बैठेंगे। तो फिर भी मैं आपको नाम बताया तो यहाँ पे आकिफुल्ला है, आलिशान शरीफू जो रिसेंट में अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप रहा है उसमें कैप्टनसी कर रहा था यूएई की। और दूसरी बात की जाए तो एम बूटा जो विकेट कीपर है उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा चाहे खेले या ना खेले। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेले बनेगा चिराग सूरी, वसीम मोहम्मद, अरविंद, उस्मान, मुस्तफ़ा, दाऊद, ए रज़ा, ग्रैंड लीग में जहूर खान, मयप्पन। देखो उनकी टीम में ऑलमोस्ट सारे प्लेयर्स हैं जिनको आप पिक कर सकते हो, काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन हैं, तो इसलिए उनकी टीम में आप ट्राई कर सकते हो एटलीस्ट छः प्लेयरों को। ओमान के बारे में अगर बात करें तो ओमान की टीम ने जिन वनडे इंटरनेशनल में रैंकिंग है फिफ्टीन है, Last year T twenty world cup के लिए उन्होंने क्वालिफाई किया था, यूएई क्वालिफाई नहीं कर पाए, तो कहीं ना कहीं बोसले बोल सकते हो कि यूएई से स्ट्रॉन्ग टीम रह सकती है थोड़ी बहुत, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा फर्क नहीं है रैंकिंग के बेसिस पे, और लास्ट ईयर क्वालिफाई करा उस चक्कर में हल्का सा रैंकिंग रेट कर सकते हो यहाँ पे यूएई की से अच्छी। बाकी इनका एक बड़ा प्लेयर है आकिब इलियास, ध्यान रख के चलना, शायद वो ना खेले क्योंकि स्क्वाड में उसका नाम नहीं है, बट फिर भी अगर कहीं ना कहीं कई बार इनका क्या होता है कि ऐसे मैचेस होते हैं कहीं ना कहीं कोई प्लेयर किसी मोमेंट में आता है वो उसकी न्यूज़ नहीं होती है। बाई चांस अगर अगर आपको प्लेइंग इलेवन में दिखे तो ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि लास्ट ईयर लास्ट ईयर तो नहीं बोलूँगा, जो ये इनका लीग चल रही है वर्ल्ड कप की उसमें सबसे ज़्यादा रन बनाया अभी तक आठ सौ पर स्कोर कर चुका है यहाँ पे आ, ये आकिब इलियास। बट मेरे को क्यों भी लगता है कि क्यों नहीं खेलेगा, अभी रिसेंट में जो ओमान डी ट्वेंटी करके जो टूर्नामेंट रहा था इनका, और उसमें एक भी मैच नहीं खेला था आकिब इलियास, तो कहीं ना कहीं शायद कोई इंजरी है या कुछ है, इसलिए मुझे लगता है कि अवेलेबल नहीं रहेगा। और इनकी टीम के लिए अभी तक विकेट लीडिंग विकेट टेकर रह चुका है इस लीग में, तो ध्यान रख के चलना जीशन मकसूद। बाकी इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेले बनता है यहाँ पे जतिंदर सिंह जो कि ओपनिंग करता हुआ नजर आएगा, इसने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी ओपनिंग की थी और वहाँ बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की थी, तो जतिंदर सिंह को इंपॉर्टेंस देके चलना। और अच्छा प्लेयर है, राइट हैंड बैट्समैन है, रेगुलर ओपनर है यहाँ पे ओमान के लिए। बाकी यहाँ पे के प्रजापति को अगर ट्राई करना थोड़ा ग्रैंड लीग में करना, क्योंकि इसका जो इंटरनेशनल लेवल पर रिकॉर्ड है वो उतना बढ़िया नहीं है जितना भी रिसेंट में इसने डोमेस्टिक में अच्छा परफॉर्मेंस करा। ओमान डी ट्वेंटी में इसने हाफ सेंचुरीज लगाई है तीन से चार, बट अगर वहीं कंपेयर करोगे इंटरनेशनल लेवल पे तो उतना कंसिस्टेंट नहीं रहा है, तो अगर ट्राई करना है तो GL में ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। बाकी है जीशन मकसूद आएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, ध्यान रखना। हो सकता है कि जीशन मकसूद मिडिल ऑर्डर पे बैटिंग करे, क्योंकि जनरली मैंने देखा है कि जीशन मकसूद मिडिल ऑर्डर बैटिंग करता है। देन अकीब इलियास खेलता है तो फिर अकीब इलियास आपको फर्स्ट डाउन बैटिंग करता नजर आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रख के चलना। फिलहाल यहाँ पे मैं मान के चलता हूँ अयान खान आ सकता है। देन अयान खान की इंपॉर्टेंस ये रहने वाली है कि अयान खान एक लेफ्ट आर्म और थोड़ा स्पिन बॉलर और साथ ही साथ बैटिंग भी कर लेता है, तो एक कंप्लीट ऑलराउंडर है जिसको अपनी टीम में आप पिक करना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि ये भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करने वाला है अयान खान। ध्यान रख के चलना, बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं, बहुत कम सिलेक्शन रेट हो सकता है, बट इसकी इंपॉर्टेंस बहुत अच्छी बन सकती है आपके लिए। काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। बाकी जीशन मकसूद को तो मिस नहीं करने वाला है, दोनों ही टीम में देखा जाए तो कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट पिक रहने वाला है, क्योंकि नौ से दस ओवर एक्सपेक्टेड है डालेगा और साथ ही साथ बैटिंग से कंट्रीब्यूट करेगा। और कैप्टनसी के लिए one of the best pick रहने वाला है जीशन मकसूद, बेस्ट ऑलराउंडर यहाँ पे ओमान का कैप्टन है टीम का साथ ही साथ। बाकी अगर बात किया तो एक कलीम के बारे में, तो आमिर कलीम को अभी रिसेंट में आपने शारजा टी ट्वेंटी में, Oman D twenty, Oman D twenty में खेलते हुए देखा होगा, और ओमान डी ट्वेंटी में इसकी परफॉर्मेंस के बेसिस पे ही इसको वापस इंटरनेशनल लेवल पर बुलाया गया। अदरवाइज ये काफ़ी टाइम से इंटरनेशनल लेवल नहीं खेल रहा था। होप करते हैं कि जो डी ट्वेंटी में परफॉर्मेंस की थी उसी को कैरी फॉरवर्ड करेगा आमिर कलीम। अगर ट्राई करना ही है तो ग्रैंड लीग की रिस्की टीम में ट्राई करना, स्मॉल लीग में थोड़ा सेफ ऑप्शन नहीं रहेगा।
बाकी यहाँ पे बात किया तो left arm orthodox spin bowler plus batting कर लेता है आमिर कलीम। बाकी है नसीम खुशी, काफ़ी अच्छी हिटिंग कर लेता है। इसने अभी ओमान टी ट्वेंटी में प्रूफ करके दिखाया, तीन से चार मैच ऐसे रहे थे जहाँ से सिर्फ पंद्रह से बीस बॉलों में चालीस रन ईजिली कर जाता है पे नसीम खुशी। तो इसके पास पावर है हिटिंग करने की, तो इसलिए अपनी ग्रैंड लीग की टीम में थोड़ा ट्राई करना, मैं थोड़ा अरविंद को ही पिक करूँगा कि बैटिंग ऑर्डर उसका ऊपर है, प्लस वो बैटर भी है थोड़ा बैटिंग से। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे Sandeep Gaur medium fast bowler है, रेगुलर बॉलर नहीं है, कभी कभार बॉलिंग करता है और साथ साथ बैटिंग करता है। स्मॉल लीग के लिए उतना सेफ ऑप्शन नहीं रहेगा। बाकी यहाँ पे खंवर अली जो कि लेग स्पिन बॉलर है, और जनरली ये पहले दो साल पहले उठा के देखोगे तो ये ओपनिंग किया करता था ओमान के लिए, बट रिसेंट में सिर्फ एज अ मेन बॉलर के पॉइंट ऑफ व्यू से खेला, इसलिए अगर आपको खंवर अली को ट्राई करना है तो ग्रैंड लीग में करोगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि बैटिंग से कोई कंट्रीब्यूशन रहने वाला नहीं, सिर्फ बॉलिंग से कंट्रीब्यूशन करके देगा। बाकी है कलीमुल्ला मीडियम फास्ट बॉलर है, वर्ल्ड कप में इसने विकेट निकाले थे, ठीक है, बट स्मॉल लीग में शायद मैं यहाँ पे हमारे पास और बेटर ऑप्शन अवेलेबल है, इसलिए हम उनको प्रेफर करेंगे। बाकी कलीमुल्ला भी एक अच्छा पिक बन सकता है ग्रैंड लीग के लिए। बाकी नदीम और बिलाल खान को इंपॉर्टेंस दूंगा, उनकी टीम के दो मीडियम फास्ट बॉलर रहने वाले इंपॉर्टेंट वाले। नदीम की क्वालिटी है कि नदीम बैटिंग कर लेता है, एक ऑलराउंडर बोल सकते हो नदीम को, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकते हो। और ध्यान रखना कई बार क्या होता है कि टीम यहाँ पे आ, नदीम को बैटिंग करने ऊपर ही भेजती है। यहाँ पे अगर बात करोगे मिडिल ऑर्डर पे तो ये कंफ्यूज थोड़ा सरप्राइज मत होना कि आप बोलोगे यार ये ऊपर कैसे बैटिंग करने आ गया, तो ध्यान रखना यहाँ पे नदीम ऊपर बैटिंग करने भी आता है कई इंस्टेंसेस में। बाकी वहाँ पे आकिब इलियास जो एक बड़ा नाम है, जिसने लीडिंग स्कोर है अभी तक वर्ल्ड कप जो लीग चल रही है इसमें, तो वो आता है तो डेफिनेटली आपके लिए कैप्टनसी कैप्टनसी इसको स्मॉल लीग में बना लेना। बाकी मेरे को नहीं लगता वो खेलेगा, रीज़न मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। एक तो स्क्वाड में नाम नहीं, दूसरा अगर बात की जाए तो यहाँ पे अभी रिसेंट में ओमान टी ट्वेंटी में एक भी मैच नहीं खेला था। बाकी बिलाल खान का फास्ट बॉलर है, इंपॉर्टेंट बनेगा, इंपॉर्टेंट स्मॉल लीग में मिस मत करना, इसका इनकी टीम का सबसे बेस्ट फास्ट बॉलर है यहाँ पे बिलाल खान। बाकी यहाँ पे डेथ ओवर चालीस से पचास ओवर के बीच में बिलाल खान, नदीम और कलीमुल्ला बॉलिंग करेंगे। जो प्लेयर बाहर बैठता है इसमें वसीम अली है जो कि ठीक है बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला। शोएब खान की जो ओमान टी ट्वेंटी परफॉर्मेंस रही थी बहुत बढ़िया रही थी। आप मान के चलो इसने अगर सात आठ मैच खेलेंगे इसमें से चार या पाँच मैच जो हाफ सेंचुरी स्कोर की होगी। वैसा अच्छा बैट्समैन है, डोमेस्टिक सर्किट में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, स्पेशल ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो अगर प्लेइंग इलेवन में आएगा सोहेब खान। बाकी यहाँ पे सूरज कुमार के कंपैरेटिवली यहाँ पे हमारे पास अच्छा ऑलराउंडर अवेलेबल है, इसलिए मैं उनको पिक करने वाला हूँ, ठीक है। बाकी आप देखोगे तो कई प्लेयरों के नाम दिए हुए, इनके बस इन्फॉर्मेशन के लिए आप यूज़ कर सकते हो। बाकी और कितना इंपॉर्टेंट रहने वाला है, चांस ना खेलने के ज़्यादा है। बाकी इंपॉर्टेंट बोलोगे यहाँ पे जतिंदर बनने वाला हमारे लिए, अयान खान, नदीम, जीशन मकसूद, कलीम को ग्रैंड लीग में ट्राई करना। यहाँ पे बात करें तो बॉलिंग सेक्शन में मेरे लिए बोलोगे तो यहाँ पे कम मेरे बने कलीमुल्ला, बिलाल खान इंपॉर्टेंट बन सकते हैं।
फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम और चार ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ। बाकी अगर बात की जाए तो मेरे अकॉर्डिंग जो टीम है स्मॉल लीग के लिए क्या रहने वाली है वो ये रह सकती है, इसमें एक आधा चेंज आप कर सकते हो। पहले स्मॉल लीग की टीम को डिस्कस करते हैं, ठीक है, एक आधा चेंज कर सकते हो। बाकी मैंने विकेट कीपिंग में लिया है यहाँ पे अराविंद को, ऑलरेडी मैं रीज़न बता चुका हूँ, अच्छा बैट्समैन भी है, दूसरा बैटिंग ऑर्डर भी ऊपर है, तो इस बेसिस में। बाकी आ, देखो कई बार होता है कि टीम बैटिंग ऑर्डर चेंज कर लेते हैं, वो नहीं पता, बट लास्ट टाइम जब खेला था फर्स्ट टाइम बैटिंग करने आया था। बाकी अगर बात की जाए तो नसीम खुशी के बारे में तो ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो, काफ़ी अच्छा हिटर है, कम बॉलर में अच्छी इनिंग खेल सकता है। सूरज कुमार को मैं थोड़ा रेट नहीं करूंगा, इन दोनों में से मैं किसी को पिक करूंगा। बाकी बूटा इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला। बाकी अगर बात की जाए तो मैं जा रहा हूँ यहाँ पे चिराग सूरी के साथ, जतिंदर सिंह के साथ और मोहम्मद उस्मान के साथ। आप प्रजापति को ले सकते हो, बट प्रजापति का जो रिकॉर्ड है वो डोमेस्टिक में ज़्यादा बढ़िया है इंटरनेशनल से, तो बाकी जो तीन प्लेयर है इनके जो इंटरनेशनल का रिकॉर्ड है वो बहुत बेटर है, इसलिए मैं इन तीनों के साथ जाने वाला हूँ। और बाकी अगर आप ट्राई कर सकते हो, शोएब खान अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग पिक, आलिशान शरीफू के मुझे लगता है चांस नहीं, स्क्वाड में नाम नहीं है। बाकी है रिजवान खेलता है तो इन्फॉर्म नहीं है। बाकी यहाँ पे प्रजापति के बारे में बात की जाए तो इसके इंटरनेशनल में इतना अच्छे रिकॉर्ड्स नहीं है। बाकी गौड एक ऑलराउंडर है पर रेगुलर बॉलिंग नहीं करता, इसलिए मैं इतना इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा। बाकी मैं ये प्लेयरों को पिक करके जा रहा हूँ, फरीद वगैरह इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाले, ठीक है। बाकी मैंने ऑलराउंडर में लिया यहाँ पे नदीम को, मुस्तफ़ा को, मोहम्मद को और जीशन मकसूद को। बाकी आप ले सकते हो यहाँ पे अयान खान एक बड़ा नाम है जिसको बहुत लोग इग्नोर कर सकते हैं, बट आप टीम में ले सकते हो। और ख़ासकर से बात करना है यहाँ पे आप, मैंने मोहम्मद मुस्तफ़ा, रोमन मुस्तफ़ा को लिया यहाँ पे, मोहम्मद को लिया यहाँ पे, वसीम मोहम्मद को यहाँ पे, जीशन मकसूद को लिया है। आपके पास ऑप्शन है कि आप यहाँ पे जा सकते हो काशिफ दाऊद के साथ ग्रैंड लीग में, और बसील इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, फॉर्म में नहीं था। बाकी रेगुलर बॉलर नहीं है। आकिब इलियास का स्क्वाड में नाम नहीं और टी ओमान टी ट्वेंटी भी नहीं खेला था, इसलिए मैं इसको इग्नोर कर रहा हूँ। अदरवाइज बाई चांस किसी भी रीज़न की वजह से अगर प्लेइंग इलेवन में आए तो आप वाइस कैप्टनसी दे सकते हो यहाँ पे जीशन वो आकिब इलियास को, और टीम में पिक कर लेना। बाकी अयान खान भी इंपॉर्टेंट बन सकता है, उस केस में आपको या फिर रोहन मुस्तफ़ा ड्रॉप करना पड़ेगा या फिर आपको ड्रॉप करना पड़ेगा यहाँ पे नदीम। तो नदीम की जगह आप जा सकते हो खास कर से, क्योंकि नदीम आ, मैं वो इसलिए लिया रीज़न क्योंकि डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा, प्लस नदीम एक ऑलराउंडर ज़्यादा बेटर है अयान खान के कंपैरिजन में। अयान खान भी अच्छा परफॉर्मर है, बट स्टिल ये चेंज कर सकते हो, नदीम की जगह यहाँ पे अयान खान के साथ जा सकते हो। बाकी मैंने लिया यहाँ पे बिलाल खान, अहमद रज़ा और यहाँ पे लिया मैंने कार्तिक मयप्पन को। मेरा लेने का बहुत मन कर रहा है जहूर खान, बट मेरे पास ग्यारह ही प्लेयर ले सकते हैं, इसलिए मैं जहूर खान को आपको हाईली रिकमेंड करूँगा ग्रैंड लीग में ट्राई करना। <clears throat> और दूसरा बात किया तो जुनैद सिद्दीकी ग्रैंड लीग पिक, तो कुछ ऑप्शन आपके लिए बनने वाले हैं। बाकी खबर अली को मैंने बोला है कि उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है बट सिर्फ एज अ बैट्समैन बॉलर के पॉइंट ऑफ व्यू से खेलेगा। कलीमुल्ला ग्रैंड लीग पिक, ये कुछ प्लेयर्स रहने वाले हैं। कैप्टनसी में देखे जाऊँगा यहाँ पे जीशन मकसूद को, वाइस कैप्टनसी में देखे जा रहा हूँ रोहन मुस्तफ़ा को। आपके पास जो वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के ऑप्शन है दोनों टीम के, मैंने कैप्टन बेस्ट ऑलराउंडर को कैप्टनसी कैप्टनसी दी है। आपके पास वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के ऑप्शन है, उसमें आपके पास रहने वाला है यहाँ पे वसीम मोहम्मद, नदीम, ए रज़ा को ट्राई कर सकते हो। तो ये कुछ ऑप्शन आगे रहने वाले हैं। और ध्यान रखना, इस ऐप की टीम आप किसी भी मैच में लगा सकते हो या किसी भी ऐप में लगा सकते हो, कोई भी क्रेडिट इशू नहीं आने वाला। तो बिंदास सेम टीम के साथ आप किसी भी ऐप में लगा सकते हो, क्योंकि मैं सब ऐप की टीम आपको दे नहीं सकता, इसलिए मैं आपको एक बेसिक ऐप की टीम दे रहा हूँ। तो इस ऐप की टीम आप किसी भी ऐप में लगा सकते हो। बाकी बात की जाए तो यहाँ पे ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए क्या रहने वाली है वो ये रहेगी। या मैं प्रजापति को पिक करा है, या मैंने कैप्टन वाइस कैप्टनसी थोड़ा डिफरेंट, यहाँ मैं वसीम मोहम्मद के साथ गया हूँ, या मैंने अयान खान को ट्राई करा है और बॉलिंग सेक्शन में मैंने फर्दर ज़्यादा कोई चेंज किया नहीं है। ग्रैंड लीग की टीम टू के बारे में बात किया तो मैं बॉलिंग में मैंने यहाँ पे जहूर खान को लिया मयप्पन की जगह, यहाँ मैंने नसीम खुशी को ट्राई करा विकेट कीपिंग में, यहाँ पे मैंने वाइस कैप्टनसी ट्राई करा है नदीम को। बाकी ग्रैंड लीग की टीम थ्री जो रहेगी वो ये रहेगी। यहाँ मैंने क्या करा, यहाँ पे मैं डिफरेंट किया, यहाँ पे मैंने काशिफ दाऊद को लिया, वसीम मोहम्मद को ड्रॉप करके, और यहाँ पे मैंने ये फर्दर टीम क्रिएट किया, यहाँ पे वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी रिवर्स कर दिया मैंने। बाकी स्मॉली प्लस ग्रैंड लीग की जो फाइनल टीम होगी वो मैं आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। और जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका वीडियो का स्टार्ट है वैसे ही ज्वाइन करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा है और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करो। तो मिलते हैं फिर फाइनल टीम के साथ टेलीग्राम पे, और दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो ताकि वो भी इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन से एक अच्छी टीम बना सके। और बाकी और मिलते हैं फिर फाइनल टीम में टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।